अंतर्राष्ट्रीय गीता जयंती महोत्सव के समापन के उपरांत श्री जयराम संस्थाओं ने ब्रह्म सरोवर पर सफाई अभियान चलाया। अठारह दिन तक चले गीता जयंती महोत्सव एवं सरस मेले के समापन के बाद तीर्थों की पवित्रता एवं स्वच्छता के उद्देश्य से ये सफाई अभियान चलाया गया। इस अभियान में श्री जयराम विद्यापीठ के श्री जयराम संस्कृत महाविद्यालय के विद्यार्थियों सहित श्रीमती केसरी देवी लोहिया जयराम पब्लिक स्कूल, हरिबख्श राय लोहिया जयराम महिला पॉलिटेक्निक, जयराम महिला बीएड कॉलेज तथा सेठ नवरंग राय लोहिया जयराम महिला महाविद्यालय की छात्राओं सहित प्राध्यापिकाओं, अध्यापिकाओं, जयराम महिला मंडल एवं विद्यापीठ के ट्रस्टियों ने भी विशेष सहयोग किया। इस मौके पर कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड के मानद सचिव मदन मोहन छाबड़ा एवं सदस्य के सी रंगा भी पहुंचे। विभिन्न शिक्षण संस्थाओं के विद्यार्थियों एवं शिक्षकों ने जहां ब्रह्म सरोवर पर गंदगी उठाई एवं तीर्थों की पवित्रता एवं स्वच्छता बनाए रखने के लिए जागरूकता रैली भी निकाली। इस मौके पर मौजूद लोगों एवं पर्यटकों ने भी जयराम संस्थाओं के विद्यार्थियों द्वारा उठाए गए कदम की सराहना की। जयराम विद्यापीठ के ट्रस्टी कुलवंत सैनी ने कहा कि कुरुक्षेत्र के ब्रह्म सरोवर के तट पर अंतर्राष्ट्रीय गीता जयंती महोत्सव मनाया गया है, जिसमें देश विदेश से भारी संख्या में श्रद्धालु पहुंचे हैं। ऐसी स्थिति में स्वाभाविक है कि काफी दिन गंदगी फैली है। इसी गंदगी को देखते हुए श्री जयराम संस्थाओं एवं शिक्षण संस्थानों के विद्यार्थियों ने गंदगी सफाई करने के लिए सफाई अभियान में भाग लिया। कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड के मानद सचिव मदन मोहन छाबड़ा ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय गीता जयंती महोत्सव का समापन हुआ है तो स्वच्छता की दृष्टि से श्री जयराम संस्थाओं एवं दिव्य कुरुक्षेत्र ने सफाई अभियान चलाया, जिसमें जयराम शिक्षण संस्थान के बच्चों और महिलाओं ने मिलकर सफाई के उद्देश्य से सहयोग ही नहीं किया बल्कि समाज को जागरूक भी किया। उन्होंने कहा कि स्वच्छता तभी रह सकती है जब हम गंदगी नहीं फैलाएंगे। वहीं हरिबख्श राय लोहिया जयराम महिला पॉलिटेक्निक की प्राचार्य मनप्रीत कौर ने कहा कि श्री जयराम संस्थाओं के परमाध्यक्ष एवं श्री जयराम शिक्षण संस्थान के चेयरमैन ब्रह्म स्वरूप ब्रह्मचारी की प्रेरणा से सफलतापूर्वक गीता जयंती महोत्सव का आयोजन किया गया। उन्होंने बताया कि ब्रह्म सरोवर पर पिछले कई दिनों से गीता जयंती महोत्सव के कार्यक्रम चल रहे थे, तो यहाँ पवित्रता एवं स्वच्छता बनी रहे, इसी उद्देश्य से श्री जयराम शिक्षण संस्थान के बच्चे बड़ी संख्या में यहाँ इकट्ठा हुए। उन्होंने सफाई अभियान चलाया। बच्चों ने काफी उत्साह से सरोवर की सफाई की। जयराम महिला बीएड कॉलेज की प्राचार्य डॉक्टर प्रतिभा शोकंद ने बताया कि श्री जयराम संस्थाओं द्वारा निरंतर सफाई अभियान चलाया जा रहा है। जयराम संस्थाओं का कुरुक्षेत्र के तीर्थों पर विशेष ध्यान है कि तीर्थों पर गंदगी न फैले। उन्होंने कहा कि पिछले कई दिन से ब्रह्म सरोवर पर गीता जयंती महोत्सव चल रहा था। परमाध्यक्ष ब्रह्मस्वरूप ब्रह्मचारी की प्रेरणा से श्री जयराम शिक्षण संस्थान के बच्चे और टीचर ब्रह्म सरोवर पर सफाई करने के लिए यहां पहुंचे हैं। वहीं श्रीमती केसरी देवी लोहिया जयराम पब्लिक स्कूल की अध्यापिका प्रमिला शर्मा ने कहा कि गीता जयंती महोत्सव के समापन के उपरांत स्कूल के सभी बच्चे सरोवर पर सफाई और स्वच्छता के लिए यहां पहुंचे हैं ताकि गीता जयंती के बाद फैली गंदगी खत्म हो। बच्चों को प्रेरणा है कि हमारा भारत हमेशा साफ और स्वच्छ रहे। बच्चों को बताया जा रहा है कि तीर्थों को पवित्र एवं साफ बनाए रखें। जयराम विद्यापीठ के सेवक रोहित कौशिक ने कहा कि उन्नीस नवंबर से ब्रह्मसरोवर पर गीता जयंती महोत्सव प्रारंभ हो गया था। अठारह दिन तक चले इस महोत्सव में देश विदेश से लाखों लोग यहां पहुंचे। लोग यहां बड़ी श्रद्धा और आस्था के साथ गीता जयंती के अवसर पर आते हैं, गीता पाठ करते हैं तथा यज्ञ करते हैं। ब्रह्मसरोवर के चारों ओर बहुत सारे स्टॉल एवं खाने की दुकानें लगती हैं। ऐसे में अठारह दिनों में सरोवर पर इतनी गंदगी हो जाती है कि निकलना भी बहुत मुश्किल होता है। सरोवर का पानी भी गंदा हो जाता है। रोहित कौशिक ने बताया कि श्री जयराम संस्थाओं एवं श्री जयराम शिक्षण संस्थान के सभी लोगों ने संकल्प लिया कि सरोवर पवित्र परिसर को स्वच्छ बनाएंगे।
देखिए कि आप जानते हैं कि उन्नीस नवंबर से ये गीता जयंती महोत्सव शुरू हो गया था। अठारह दिन तक चलने वाला ये गीता जयंती महोत्सव देश विदेशों से लाखों लोग आते हैं यहाँ पर। एक धार्मिक आस्था आस्था के साथ में यहाँ लोग आते हैं, गीता का पाठ करते हैं, यज्ञ करते हैं और बहुत सारी दुकानें यहाँ लगती हैं, खाने के स्टॉल लगते हैं, कपड़े के स्टॉल लगते हैं। तो इस अठारह दिन में इतनी गंदगी हो जाती है कि बहुत ज़्यादा यहाँ से निकलना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। यहाँ ब्रह्मसरोवर का जल भी बड़ा गंदा हो जाता है, तो यहाँ से निकलना मुश्किल हो जाता है। तो श्री जयराम शिक्षण संस्थान, हमारा जो जयराम संस्थान है, उन सभी ने एक संकल्प लिया कि हम पूरे ब्रह्मसरोवर को स्वच्छ बनाएंगे और जिसमें सभी संस्थाएं मिल करके, हमारी जयराम एजुकेशन की चार संस्थाएं हैं, डिग्री कॉलेज है, बीएड कॉलेज है, पॉलिटेक्निक है, स्कूल है और जयराम।
अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कल छः तारीख को समापन हुआ और समापन के बाद स्वच्छता की दृष्टि से जयराम संस्थान और दिव्य कुरुक्षेत्र मिलकर एक ये सभी बच्चे और महिलाएं जो हैं और जयराम संस्था के सभी जो हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं और हमारे बड़े लोग हैं जो, वो सब लोग यहाँ पर आज स्वच्छता की दृष्टि से आए हैं और समाज को जागरूक करने आए हैं। अगर स्वच्छता तभी रहेगी अगर हम गंदगी नहीं फैलाएंगे। यही भावना, डस्टबिन का प्रयोग करें, यही भावना और कम से कम गंदगी फैलाएं, यही भावना को फैलाने के लिए ये सब बच्चे, महिलाएं, पुरुष सब यहाँ पर आए हैं और ये प्रेरणा यहाँ पर दे रहे हैं।
जैसा कि आज आप सभी को पता है कि यहाँ पे गीता जयंती समारोह चल रहा है और हमारे महाराज जी श्री ब्रह्म स्वरूप ब्रह्मचारी जी महाराज जी के अध्यक्षता में जो हमारी जयराम विद्यापीठ है उसमें जो हमारे स्कूल के बच्चे हैं, श्रीमती केसरी देवी लोहिया जयराम पब्लिक स्कूल के बच्चे और पॉलिटेक्निकल कॉलेज, बीएड कॉलेज और सभी जो विद्यार्थी हैं यहाँ पे स्वच्छता के लिए, स्वच्छता अपनाने के लिए इस गीता जयंती समारोह में आए हैं, ताकि गीता जयंती के बाद जो गंदगी है वो ख़त्म हो जाए और हमारा जो भारत है वो हमेशा स्वच्छ और साफ रहे। इसी इसी को लेके जो है हमारे स्कूल के बच्चों को सिखाया जा रहा है कि हमें अपने स्कूल के साथ साथ बाहर के प्रांगणों को भी कैसे स्वच्छ रखा जाए। इसलिए जो है हम अपने बच्चों को यहाँ लाए हैं ताकि गीता जयंती में स्वच्छता का पूरा पूरा ख्याल रखा जाए, तीर्थ स्थलों को अच्छी तरह से साफ़ सुथरा रखा जाए। ये हमारा मकसद है ताकि बच्चे भी सीखें कि आगे हमें अपनी भूमियों को साफ़ सुथरा कैसे रखना है।
स्वच्छता रखना एक बहुत ज़रूरी है। एक बहुत अंतर राष्ट्रीय उत्सव हुआ है, स्वाभाविक है कि इसमें गंद भी फैलता है। उसी को ध्यान में रखते हुए जयराम संस्थाओं ने निर्णय लिया कि हम स्वास्थ्य ये सफाई अभियान में भाग लें और ब्रह्म सरोवर पे सफाई करें।
श्री जयराम शिक्षण संस्थान के परमाध्यक्ष श्री ब्रह्मस्वरूप ब्रह्मचारी जी महाराज जी के द्वारा जो गीता जयंती महोत्सव चलाया गया था, तो जैसे हम देख रहे हैं कि पिछले पंद्रह दिनों से गीता जयंती का महोत्सव चल रहा है और मतलब इसकी स्वच्छता बनी रहे, इसके लिए आज हमने अपने पूरे संस्था के बच्चों को इकट्ठा किया है और एक सफाई अभियान चलाया है और बच्चे पूरी श्रद्धा श्रद्धा से लगे हुए हैं और शिद्दत से ये काम कर रहे हैं सफाई अभियान का।
सर, सबसे पहले मेरा नमस्कार सभी को। और हमने ये एक अभियान चलाया हुआ है, सफाई अभियान कुरुक्षेत्र जिले के अंदर, जिसमें बहुत सारे तीर्थों के ऊपर विशेष हमारा ध्यान है कि तीर्थों पर कोई गंदगी ना फैले। इस अवसर पर आज हम यहाँ ब्रह्म सरोवर पर पिछले दस दिन से जो गीता जयंती महोत्सव चल रहा है, हमारे प्रिय महाराज जी श्री ब्रह्मस्वरूप ब्रह्मचारी जी की प्रेरणा से इसको भी साफ करने के लिए अपने बच्चों, टीचर्स, ट्रस्टीज़ और जयराम आश्रम के सभी सदस्यों के साथ मिलकर इसकी सफाई के लिए यहाँ इकट्ठे हुए हैं। हम चाहते हैं कि हमारा कुरुक्षेत्र साफ सुथरा और स्वच्छ रहे और यहाँ के जो लोग हैं वो हेल्दी वेल्दी रहें। Thank you.
Khabarnama Haryana के लिए डॉक्टर राजेश वधवा की रिपोर्ट।